हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने L G W ग्यारह एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में आप जो है lock screen notification setting को आप इनेबल कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये lock screen notification setting जो है इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा डिस्प्ले का, डिस्प्ले पे आपको सिलेक्ट करना है। अब डिस्प्ले के इस पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ये लॉक स्क्रीन डिस्प्ले, इसे आपको सिलेक्ट करना है। अब आपको जो है ना अगले पेज में ये ऑप्शन मिलेगा लॉक स्क्रीन का, लॉक स्क्रीन पे सिलेक्ट करना है। अब आपका लॉक स्क्रीन का एक छोटा सा पेज ओपन होगा ना, इसमें आपको जो है ना ये फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है, पहला शो ऑल notification, ये आपका लिखा हुआ होगा, इसे आपको सेलेक्ट करना है। तो देखिए लॉक स्क्रीन के नीचे लिखा हुआ आ रहा है शो ऑल notification कॉन्टेक्ट, ठीक है। तो ये सेटिंग अब इनेबल हो जाती है आपकी इस तरीके से। अब ये सेटिंग जो है ना इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी ये मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। तो जब भी आपके मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन लॉक होगी ना इस तरीके से, ये देखिए लॉक स्क्रीन पे होगा आपका फ़ोन, ये हमारे मोबाइल फ़ोन की लॉक स्क्रीन है, ठीक है, यहाँ पे लॉक लगा हुआ है। तो अगर आपके फ़ोन पर कोई भी notification आएगा ना तो आपकी इस लॉक स्क्रीन पर दिखाई देगा यहाँ पे सामने की तरफ, ठीक है। तो कोई भी notification आएगा तो इस लॉक स्क्रीन पे आपको दिखाई देगा। ये सेटिंग जो है ना इनेबल करने से इस तरीके से काम करती है आपके L G W ग्यारह एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में, ठीक है। अब मैं आपको जो है ना ये सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में, ठीक है। इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, इसे आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है लॉक स्क्रीन डिस्प्ले, ठीक है। लॉक स्क्रीन डिस्प्ले आप यहाँ पे इस तरीके से टाइप कीजिए, ठीक है। तो आपको नीचे ये ऑप्शन शो हो जाएगा लॉक स्क्रीन डिस्प्ले का, ठीक है। इसे आपको जो है सिलेक्ट करना है। इससे क्या होता है, आपका मोबाइल फ़ोन डायरेक्ट आपको इस सेटिंग पेज में लेकर आ जाता है। तो ये एक शॉर्टकट तरीका है इस सेटिंग को ढूंढने का आपके मोबाइल फ़ोन में।